हेलो दोस्तों, आपका हमारे अपने YouTube channel science coaching centre में फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज जो टॉपिक आप लोग पढ़ने जा रहे हैं वो लेंस सूत्र ही है, लेकिन पिछला वीडियो में हमने आप लोगों को उत्तल लेंस में लेंस सूत्र के बारे में बताया था, उसको प्रूव भी कर दिया था। और अब ये आप लोग अवतल लेंस में LENSFORMULA यानी लेंस सूत्र के बारे में पढ़ोगे। तो वीडियो को लास्ट तक के ज़रूर देखें। यदि आपको अच्छा लगे तो फिर कमेंट करें, या फिर कहीं और यदि कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट करके पूछ भी सकते हैं। और नए अगर आप हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, और यदि आप पुराने हैं तो आप अपने मित्रों के बीच में शेयर भी करें, ताकि वीडियो का जो लाभ है वो उनको भी अधिक से अधिक मिल सके। तो देखेंगे बच्चों, लेंस सूत्र सबसे पहले ये आप जानो कि लेंस सूत्र है क्या। तो याद रखोगे कि वन बटा भी माइनस वन बटा यू बराबर वन बटा एफ को लेंस सूत्र कहा जाता है, या इसको हम उलट के भी बोल सकते हैं, अपोजिट करके भी, कि वन बटा F is equal to one by V minus one by U हो गया। तो यही होता है लेंस सूत्र। अब याद रखोगे आप लोग कि भी मीन्स होता है प्रतिबिंब दूरी, भी मीन्स होता है प्रतिबिंब दूरी, you means होता है वस्तु दूरी, और एफ मीन्स होता है फोकस दूरी यानी फोकल लेंथ या फोकस अंतर। तो जो लेंस सूत्र होता है वो प्रतिबिंब दूरी, वस्तु दूरी और फोकस दूरी के बीच में रिलेशन को बताता है, संबंध को बताता है। फिर से सुन लें, जो लेंस सूत्र होता है वो प्रतिबिंब दूरी, वस्तु दूरी और फोकस दूरी के बीच में रिलेशन को यानी संबंध को बताता है। और लेंस सूत्र क्या है, बल्कि उत्तल लेंस हो या फिर अवतल लेंस हो, लेंस सूत्र दोनों के लिए सेम ही होता है, यानी कि वन बटा भी माइनस वन बटा यू बराबर वन बटा एफ। तो आप देखिए पिछला वीडियो में हमने आप लोगों को उत्तल लेंस में इसको प्रूफ करने के लिए बता दिया था। अब ये देखिए पढ़ना है आप लोगों को अवतल लेंस में। तो फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले आपको फिगर ज़रूर बना लेना है। तो फिगर में देखिए क्या है, हम आपको पहले फिगर का डेरिवेशन समझा देते हैं। तो देखेंगे इसमें देखिए ये अवतल लेंस है, एल इसका नाम है। अवतल लेंस आप लोगों को नहीं पता है तो बता देता हूँ कि वैसा लेंस जो बीच में पतला और किनारे पर मोटा होता है, वैसा लेंस जो बीच में पतला और किनारे पर पतला हो, जो बीच में पतला और किनारे पर मोटा होता है उसे अवतल लेंस कहते हैं। तो ये आपका अवतल लेंस हो गया, इसका नाम दिया हुआ है एल। अब बीच में देखिए है ओ, ओ मीन्स हो गया ऑप्टिकल सेंटर, it means प्रकाशीय केंद्र हो गया ओ। अब देखिए यहाँ पर एफ मीन्स हो गया मुख्य फोकस, तो ये पहले एफ दिया नहीं जाता है, क्योंकि इसमें जब कोई वस्तु यानी ए बी को इधर वाला एरिया पूरा हो गया इन्फिनिटी यानी अनंत होता है, तो अनंत और लेंस के बीच में रखते हैं तो देखिए एक किरण सीधे गया तो लेंस से अपवर्तन के बाद इधर इस दिशा में चला गया, क्योंकि अवतल लेंस को कहते हैं अपसारी लेंस, तो ये तो डायरेक्ट मुख्य फोकस पर प्रकाश की किरणों को मिलाता नहीं है। तो देखिए उधर चला गया और एक किरण ऑप्टिकल सेंटर से जाता है, तो देखिए यहाँ पर दोनों मिलता हुआ मालूम पड़ा। तो ये जो इसको पीछे की ओर बढ़ाते हैं एफ से, तब यहाँ पर एफ पड़ता है, है ना। तो देखिए वस्तु का नाम हो गया ए बी और उसका जो इमेज है, प्रतिबिंब है, उसका नाम हो गया ए डैश बी डैश। ये कहाँ बना? तो प्रकाशीय केंद्र और मुख्य फोकस के बीच बनता है। कैसा बना? तो देखिए यह जो प्रतिबिंब है वह काल्पनिक बनेगा और सीधा बनेगा। यह जो प्रतिबिंब है काल्पनिक सीधा तथा वस्तु से, देखिए अब यहाँ लिखा हुआ है, ध्यान देंगे कि माना कि एल एक अवतल लेंस है, एल देखिए अवतल लेंस है, इसमें ओ प्रकाशीय केंद्र है तथा एफ मुख्य फोकस है। इसमें जब कोई वस्तु, वस्तु का नाम दिया हुआ है ए बी, अनंत और लेंस के बीच में, या प्रकाशीय केंद्र भी बोल सकते हैं, अनंत और प्रकाशीय केंद्र के बीच में रखी जाती है, तो इसका जो प्रतिबिंब है यानी ए डैश बी डैश वो कहाँ बनता है? तो प्रकाशीय केंद्र और मुख्य फोकस के बीच बनता है, या आप डायरेक्ट कह सकते हो फोकसांतर के बीच बनता है। देखिए यह प्रतिबिंब तो देखिए टूटी हुई लाइन से मिला है, इसलिए लिखेंगे देखिए काल्पनिक, यह प्रतिबिंब देखेंगे काल्पनिक सीधा, क्योंकि काल्पनिक जो प्रतिबिंब होता है वो सीधा होता है, काल्पनिक सीधा और वस्तु से छोटा बनता है। देखिए वस्तु इतना बड़ा है और इसका जो इमेज बना वो छोटा बनता है, यही बात है। तो फिगर कंप्लीट कर लेने के बाद जो है आपको ये नीचे में लिखना पड़ेगा आपके बोर्ड के एग्जाम में, तो देखेंगे समझेंगे अच्छे से। अब देखिए इसमें रचना क्या किए हैं, क्या कंस्ट्रक्शन किए हैं, तो देखिए ओ से लंब खींच दिए हैं डी पर, तो यहाँ पर लिखना है रचना यानी कंस्ट्रक्शन में कि ओ लंब डी खींचा, ओ लंब डी खींचा, ये उलट के टी लिखा हुआ है, इसको लंब पढ़ते हैं, ओ लंब डी खींचा। अब देखिए प्रमाण कर रहे हैं, मतलब प्रूफ दे रहे हैं। तो देखिए ट्रायंगल कौन कौन है, ट्रायंगल ए बी ओ, देखिए ए ये वाला, बी ओ ये बड़ा वाला, देखिए ट्रायंगल हो गया ए बी ओ। अब देखिए एक त्रिभुज हो गया A dash B dash O, ये छोटा वाला, बड़ा वाला एक बार में ए बी ओ और दूसरा हो गया A dash B dash O, ये दोनों त्रिभुज जो है सिमिलर हैं, समरूप हैं। तो आपको पता है ज्योमेट्री के नियम से, मैथ में है ज्योमेट्री, कि जब दो त्रिभुज समरूप होते हैं तो उनकी संगत भुजाएं अनुपाती होती है, है ना। जब दो त्रिभुज समरूप होते हैं तो उसकी संगत भुजाएं अनुपातिक होती हैं। देखिए तो क्या होगा, जब दो त्रिभुज हम देख लिए कि ए बी ओ और A dash B dash O है, तो पहला त्रिभुज का सबसे पहले खड़ा भुजा लिखेंगे।
तो पहला त्रिभुज है ए बी ओ, इसमें खड़ा भुजा देखिए कौन है, ए बी है। तो देखिए यहाँ पर ए बी ओ पहले त्रिभुज था तो खड़ा भुजा लिख दिए ए बी। अब देखिए जब पहला त्रिभुज के खड़ा भुजा लिखे हैं ए बी, तो दूसरा त्रिभुज का भी खड़ा भुजा ही लिखना पड़ेगा। तो दूसरा त्रिभुज का नाम देखिए हो गया A dash B dash O, तो इसका खड़ा भुजा हो गया ए डैश बी डैश, तो यानी ए बी बटा हो गया ए डैश बी डैश। यानी पहला के खड़ा भुजा तो दूसरा त्रिभुज का भी खड़ा भुजा लिखना है, क्योंकि जब समरूप हो गया तो उसकी संगत भुजाएं अनुपातिक होगी, यानी जो उसका रहेगा वो त्रिभुज का वही त्रिभुज का होगा। अब देखिए पहला का पड़ा भुजा लिखना है, तो ए बी ओ में पड़ा भुजा देखिए कौन है, ओ ए या कह सकते हैं ए ओ। तो देखिए पड़ा भुजा हो गया ए ओ, तो जब इसका पड़ा भुजा हुआ तो दूसरा का त्रिभुज कौन सा है, तो A dash B dash O है, तो इसका नीचे वाला यानी पड़ा भुजा कौन है, तो ओ ए डैश चाहे ए डैश ओ, तो ए डैश ओ हो गया। इसको मान लेना है इक्वेशन नंबर वन, समीकरण नंबर एक। अब देखेंगे दूसरा ट्रायंगल कौन सा बना, चूंकि जब लंब दे दिए तो दूसरा त्रिभुज बन गया देखिए O D F, O D F, फिर बड़ा त्रिभुज। अब इधर वाला देखिए A dash B dash F, तो देखिए ये दोनों त्रिभुज अब समरूप हैं, लिखा हुआ है त्रिभुज ओ डी एफ और समरूप त्रिभुज A dash B dash F. तो जब दो त्रिभुज समरूप होते हैं तो उनकी संगत भुजाएं अनुपातिक होती हैं। तब पहला त्रिभुज है देखिए ओ डी एफ, तो इसमें खड़ा भुजा कौन सा हो गया, ओ डी, तो लिख दिए ओ डी। अब बटा देखिए दूसरा त्रिभुज है A dash B dash F, तो इसका भी खड़ा भुजा हो गया ए डैश बी डैश, तो ओ डी बटा ए डैश बी डैश हो गया बराबर पड़ा भुजा। तो देखिए ओ डी एफ में पड़ा भुजा कौन है, ओ एफ, पड़ा भुजा कौन है, ओ एफ। और देखिए A dash B dash F में पड़ा भुजा कौन है, तो ए डैश एफ है, तो यही लिखे हैं देखिए ओ एफ बटा ए डैश एफ। अब इसको चेंज करना है इसलिए इसको ऐसे ही छोड़ दिए। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है ओ डी, तो अब चित्र में ध्यान दो कि ओ डी जो है किसके पैरेलल है, किसके समानांतर है, तो ए बी के समानांतर है, इसलिए ओ डी के बदले यहाँ पर हम लिख दिए हैं ए बी। और नीचे वाला देखिए ऐसी रह गया ए डैश बी डैश बराबर ई ओ एफ का ओ एफ ऐसे उतर गया। अब देखिए चित्र में ए डैश एफ कहाँ है, ए डैश एफ कहाँ है, तो देखिए ए डैश एफ यहाँ है। तो ए डैश एफ निकालने के लिए हम क्या करेंगे कि यहाँ से पहले लास्ट तक के दूरी माप लेंगे, यानी हो जाएगा ओ एफ में से ए डैश ओ को घटा देंगे या ओ ए डैश को घटा देंगे। तो यही लिखे हैं देखिए O F minus O A dash. अब यहाँ पर ब्रैकेट में आपको लिख देना है कि ओ डी के बदले ये बी कैसे आ गया, तो लिखेंगे कि चूंकि ओ डी समानांतर, चूंकि ओ डी समानांतर है ए बी के, इसलिए यहाँ पर जो है ओ डी के बदले क्या लिखाया, ए बी लिखाया। तो जब इक्वेशन नंबर दो तक पहुँच गए हैं दोस्तों, तो बेफिक्र रहिए, किसी प्रकार का कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। समझिए कि अब बिल्कुल आप लोग एकदम बना लिए अपने मन से। तो देखेंगे एकदम बिल्कुल इजी है, अच्छे से देखेंगे। अब आपको बता रहे हैं हम इसका साइन कन्वेंशन से कैसे बदलेंगे। तो देखिए हम समझते हैं कि अब आप लोगों को कंप्लीट हो गया होगा। यदि उतारना रहेगा तो वीडियो को पॉज करके रोक करके तब आप लोग आराम से लिख लेंगे। अब देखिए हम चलते हैं अब समीकरण एक तथा दो से। तो देखिए समीकरण एक में आप देख रहे हो कि समीकरण एक में एल एच एस में है ए बी बटा ए डैश बी डैश समीकरण एक में, और समीकरण दो में भी है ए बी बटा ए डैश बी डैश, है ना। तो जब दोनों का एल एच एस बराबर हो गया तो आर एच एस को भी बराबर करके लिखना है। दोनों इक्वेशन में समीकरण को समी, दोनों को जो है वो बराबर करके लिखना है। तो देखिए समीकरण अब लिखेंगे क्या, तो अब लिखेंगे अब समीकरण एक तथा दो से। देखिए अब समीकरण एक तथा दो से, तो देखो दोस्तों समीकरण एक के राइट साइड में क्या है, तो समीकरण एक के राइट साइड में है ए ओ, अब बटा देखिए ए डैश ओ, अब बराबर समीकरण दो के आर एच एस में क्या है, तो देखिए हो गया ओ एफ बटा O F minus O A dash, हो गया कंप्लीट। अब देखिए इसको करना क्या है, सो दोनों का आर एच एस लिख दिए। अब हम लोग चलेंगे साइन कन्वेंशन से, यानी कि चिन्ह परिपाटी से। तो देखिए बिल्कुल इजी है, लिखेंगे चिन्ह परिपाटी से, ध्यान दीजिए चिन्ह परिपाटी से। तो देखो चिन्ह परिपाटी में क्या लिखेंगे, यहाँ पर लिखा हुआ है ए ओ, ए ओ। तो सबसे पहले आप चित्र देखिए, यह स्वयं बताएगा कि हम क्या हैं। तो देखिए ए ओ, तो ए ओ, तो यहाँ पर देखिए वस्तु रखा हुआ है, तो ये हो गया वस्तु दूरी। ए ओ कौन दूरी हुआ, वस्तु दूरी। तो आपको पता होना चाहिए कि वस्तु दूरी को सूचित करते हैं यू से, और चूंकि यह प्रकाशीय केंद्र के बाईं ओर वस्तु रखा हुआ है इसलिए यहाँ पर निगेटिव का सिंबल होगा, निगेटिव का संकेत होगा। अब देखिए ए डैश ओ, तो देखिए ए डैश ओ चित्र में क्या है, तो ए डैश ओ ये है, तो यहाँ पर प्रतिबिंब बना हुआ है, इमेज बना हुआ है, तो ए डैश ओ कौन दूरी हुआ, प्रतिबिंब दूरी हुआ। तो प्रतिबिंब दूरी को सूचित किया जाता है भी से, और चूंकि यह भी प्रकाशीय केंद्र के लेफ्ट साइड में है इसलिए यहाँ पर भी हम लोग निगेटिव का साइन लगा देंगे। और उसके बाद देखिए लिखा हुआ है ओ एफ, ओ एफ, तो देखिए प्रकाशीय केंद्र ओ मीन्स हो गया और एफ मीन्स होता है मुख्य फोकस। तो प्रकाशीय केंद्र और मुख्य फोकस के बीच की दूरी को कहते हैं फोकस दूरी, और यह भी चूंकि सब तो इसमें लेफ्ट साइड में है इसलिए यह भी क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, निगेटिव हो जाएगा। और ये सब का मान तो आपको लिखा हुआ है ये है। अब ये सब मान को ऊपर में सेट कर दीजिए। देखिए ए ओ, तो ए ओ बराबर क्या हो गया, तो माइनस you हो गया, बटा ए डैश ओ, तो ए डैश ओ बराबर देखिए हो गया माइनस भी बराबर ओ एफ के बदले हो गया माइनस एफ, ओ एफ के जगह पर हो गया माइनस एफ, और फिर माइनस ओ एफ है तो माइनस एफ, यहाँ पर देखिए माइनस का चिन्ह लगा हुआ है, और ओ ए डैश, तो ओ ए डैश कहिए चाहे ए डैश ओ कहो, दोनों बात बराबर है। तो क्या आया है माइनस भी, तो यहाँ पर भी माइनस है और यहाँ पर भी माइनस है, तो क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा। तो ए डैश ओ बराबर क्या था भी। अब क्रॉस मल्टीप्लिकेशन तिरछे तिरछी गुना करेंगे, देखिए माइनस से माइनस ही कट रहा है, एक के गो है तो आराम से कट जाएगा। अब तिरछे देखिए गुना कर दीजिए, you Guna minus F तो हो जाएगा माइनस यू एफ। अब देखिए प्लस गुने प्लस तो प्लस हो गया, यू गुना भी तो यू भी, चूंकि अब माइनस माइनस कट गया तब ये दोनों प्लस बन गया, तो देखिए यू भी हो गया। अब बराबर का चिन्ह देके इसमें गुना करेंगे तो प्लस गुने माइनस तो माइनस भी गुना एफ क्या हो जाएगा भी एफ। अब ये सब इसको जो है ई साइड ले आवेंगे, देखिए minus U F plus U V, अभी माइनस ही पटिया के हो गया प्लस भी एफ, उधर कुछ नहीं बचा तो जीरो बच गया। अब क्या करेंगे कि चूंकि आप जानते हो कि लेंस सूत्र होता है वन बटा भी माइनस वन बटा यू बराबर वन बटा एफ, तो आप क्या करेंगे कि इतना के बाद दोनों पक्ष में यानी एल एच एस रहे चाहे आर एच एस रहे उसमें यू भी एफ से भाग देना है। तो देखिए हम लिख देते हैं कि अब दोनों पक्षों में, अब दोनों पक्षों में यू भी एफ, कौमा बीच में नहीं देना है, डायरेक्ट लिखना है यू भी एफ से भाग देने पर, क्योंकि जब तक के भाग नहीं देंगे तो ये बटा के रूप में लेंस सूत्र नहीं आवेगा भाग देने पर। तो देखिए भाग देने में कुछ नहीं करना है, ऊपर वाले को ऐसे ही छोड़ देना है। तो माइनस यू एफ के देखिए माइनस यू एफ ऐसी हो गया, भाग देने पर मतलब डिवाइड का चिन्ह दे दिए, किससे भाग देना है तो यू भी एफ से, तो यू भी एफ हो गया। अब देखिए यहाँ पर प्लस है तो प्लस दे दिए, अब लिखा हुआ है यू भी, तो यू भी के यू भी लिख दिए, फिर यू भी एफ से भाग देंगे तो यू भी एफ हो गया। अब देखिए प्लस भी एफ, तो भी एफ है अब बटा, यानी सब के नीचे यू भी एफ से भाग देना है बराबर। अब जीरो बटा यू भी एफ भी करेंगे, उस साइड भी जीरो बटा यू भी एफ हम कर सकते हैं, लेकिन करने से कोई फ़ायदा नहीं है, चूंकि जीरो में जब भागा देंगे तो वो ऑलरेडी कट के तो ऐसे भी जीरो आ ही जाएगा। तो यू एफ से देखिए यू एफ कट गया, यू भी से देखिए यू भी कट गया, भी एफ से भी एफ कट गया, तो ऊपर कुछ नहीं बचा तो हो गया माइनस वन बटा भी प्लस वन बटा एफ प्लस वन बटा यू बराबर हो गया जीरो। तो आप जानते हो कि लेंस सूत्र होता है वन बटा भी माइनस वन बटा यू बराबर वन बटा एफ, यानी वन बटा एफ को ऊपटी चलाना है। तो इधर वाले को ऐसी छोड़ देंगे वन बटा भी प्लस वन बटा यू बराबर यू पट्टी चल जाएगा, तब प्लस वन बटा एफ उधर जाके हो गया माइनस वन बटा एफ। अब ऐसा नहीं है कि माइनस से माइनस ऐसे ही काट देंगे, नहीं ऐसे नहीं कटेगा, पहले कॉमन लेना है ये दोनों में से। तो माइनस को देखिए कॉमन ले लिए, तब बच गया वन बटा भी, और यहाँ माइनस के चिन्ह देना है तब ना माइनस गुने माइनस यहाँ पर प्लस होगा। तो देखिए माइनस वन बटा यू बराबर उधर हो गया माइनस वन बटा एफ, तो देखिए minus is cancel by minus, तो क्या बच गया, तो वन बटा भी माइनस वन बटा यू बराबर हो गया वन बटा एफ। यही तो प्रूफ करना था, यही आप बाद में लिख दोगे प्रूव्ड। और जरा जो सर जो जब साबित हो जाता है तो उसको घेर देना चाहिए ताकि एग्जामिनर को अच्छे से दिख जाए और आपका जो मार्किंग है वो अच्छे ढंग से कर सकें। अब समझते हैं कि आप लोग को बिल्कुल एकदम कंप्लीट हो गया होगा। अच्छे से वीडियो को पहले देख लेंगे, समझ लेंगे, उसके बाद कॉपी पर आप लोग उतारने का प्रयास करेंगे और आप लोग का भविष्य जो है काफ़ी उज्जवल हो। आप लोग घर पर भी ध्यान दीजिए, पढ़िए बिल्कुल, है ना, और आप लोग अच्छे से पढ़ के महान बनिए, सभी लोगों का आप लोग नाम रोशन करिए, यही हमारी शुभकामना है। वीडियो को अच्छी तरह से ध्यान से देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।